राजन दाउन चुले के डूंगरगर जनपत पंचायत अंतरगत चौरासी ग्राम पंचायतों में लगभग एक करूर रुपए का मंद्रेगा मजदूरी भुकतान लंबित होने के मामला सुलजने का नाम नहीं ले रहा है पिछले दिनों ग्राम पंचायत दोसेरा में हुए है प्रदर्शन के बाद ग्राम पंचायत मकाट पूला में भी बड़ी संख्या में मंद्रेगा मजदूरों ने अपने लंबित मजदूरी भुकतान को रेकर प्रदर्शन किया तो प्रदर्शन के दोरान काफी हाई बोल्ट भुकतान का जल्द से जल्द किया जाए नहीं तो ये प्रदर्शन समाप तो नहीं किया जाएगा वहीं जर्पदस सदस सेरभी अकरवाल ने बताए कि बीटे दिन ही पूरे मामले को लेका रलेकित में जानकारी प्रशासन को दी गई थी पर तो कोई भी सकारात्मक पहले नही कि होने के बाद ग्राम पंचायत मक्का टूला मैं फिर से मंद्रेगा मजदूरों के द्वारा प्रदर्शन किया गया और अब तक मजदूरी भुकतान नहीं किया हो आगया है और तब तक ये अंधूलन और प्रदर्शन चलता रहेगा जनपत पंचायत नोगरगरण में मर्रेगा भुकतान के लगभाक एक करोड़ से उपर रासी का भुकतान बकाया है और इससे पहले ग्राम पंचायत दूसेरा में इसी मामलक लेके 23 नॉमबर को धरना प्रदर्शन हुआ था चक्यदाम हुआ था उसमें सक्षाम अधिकारी जनपत पंचायत डूंकरगरण ने हमें अस्वसन दिया था कि तिम दिवसकंदर दोसी अधिकारी करमचारियों खिलाब में कारवाई की जाएगी लेकिन एक मेहन बीतने का बाद भी ना तो मजदूरी भुकतान के संदर में के द्वारा उचकिया गया है ना दोसी अधिकार सो मजदूरों का लगभग एक लागवी सेर मांकी है इसके साथी साथ चौरास्ती पंचाय डूंगरण गरब लाखो मजदूरों का करोड़ रुपे बांकी है इस कारण से मैं 15 एक हपता पहले 15 दिसंबर को निवेदन किया था एक हपता के अंदर का सभी मजदूरों को भु आज करोड़ रुपिया लाको मजदूरों का पेमेंड है तो हम इनके लिए लड़ाई आज आज करेंगे मुद्धान की मांग कर रहे हैं लगभग वही 83 क्या सपास